आज हम आपको बताएंगे कि किड्नी रोगी कौन-कौन सी डाले खा सकते हैं, तो चलिए चल्दी से जानते हैं मानव शरीर में किड्नी एक एहम स्थान रखती है, वैसे तो शरीर के सभी अंगों का अपना-अपना एक जरूरी काम होता है लेकिन अगर ऐसा कहा जाए कि किड्नी आपके सभी अंगों को नियमित रूप से चलाने में मदद करती है, तो ऐसा गलत नहीं होगा जी हाँ, किड्नी शरीर का एक एक एसा अंग है जो बाकी अंगों को प्रभावित करता है, इसलिए इसका स्वस्त रहना बेहत जरूरी होता है, ताकि आपके और अंग भी ठीक से काम कर सकें किड्नी को ठीक रखने के लिए जरूरी है कि आप अपने नियमित आहार में बदलाव करें, सही आहार के साथ साथ सही समय का भी ध्यान रखें, यानि कि अच्छा आहार तो खाएं ही, लेकिन समय पर खाएं, ताकि आपका शरीर उसको ठीक तरह से डाइजस्ट कर सकें अब जब सही आहारों के बारे में बात हुई, तो क्यों न हम डालों के बारे में बात कर लेते हैं? किड्नी को स्वस्ट रखने के लिए आप सभी प्रकार की डाले खा सकते हैं, क्योंकि डालों में बहुत सारे वाइटमिन्स और मिनरल्स होते हैं, जो आपके स्वास्ते को बहतर बनाए रखते हैं. परन्तु, बात अगर किड्नी रोगी की करें, तो किड्नी रोगीों को खाने में कई चीजों का परहेज होता है. इसलिए किड्नी रोगी को धुली मूंग डाल और रिपोर्ट्स के हिसाब से अरहर डाल भी दे सकते हैं. लेकिन ध्यान रहे, किड्नी के मरीज धुली मूंग डाल साथ दिन में एक या दो बार खाएं और वो भी अपने काईटीशन के कहें अनुसार. आईए, अब आपको धुली मूंग डाल के कुछ फायदों के बारे में बताते हैं. धुली मूंग डाल में हाइपो कोलिस्ट्रोल में आके गुण होते हैं, जो आपके शरीर में कोलिस्ट्रोल को बढ़ने नहीं देते और इससे आपका ब्लड प्रेशर भी नॉमल बना रहता है. बढ़ते ब्लड शुगर को कंट्रोल करना हो, तो इसके लिए धुली मूंग डाल एक अच्छा उप्शन है. साथ ही, ये डाल खाने में हलकी होती है, तो इसको डाइजस्ट करना भी आसान होता है. इतना ही नहीं, धुली मूंग डाल में पॉलिफेनॉल्स के गुण होते हैं, जो आपके शरीर में होने वाले इन्फिक्शन से आपको दूर रखते हैं. साथ ही, इसकी तासीर भी थंडी होती है, जो पेट में गर्मी नहीं करती, जिससे के आपका पेट भी ठीक रहता है. धुली मूंग डाल खाने से आपको एलरजी की समस्या भी नहीं होती. साथ ही, ये आपको स्किन से जुड़ी समस्याओं से भी दूर रखती है. तो ये हैं धुली मूंग डाल के कुछ खास वाइदे, जिनकी किड़नी ठीक है और वो अपनी किड़नी हमेशा हिल्दी रखना चाहते हैं, तो उन्हें इस डाल का सेवन सरूर करना चाहिए. अगर आप किड़नी की समस्या से परिशान हैं, तो उसके लिए आप कर्मा अयरुवेदा से संपर कर सकते हैं. कर्मा अयरुवेदा उपचार के इंद्र में आपको किड़नी से जुड़ी सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान मलता है. और यह उपचार पूरी तरह से प्रकार्टिक है, जिसका कोई दुष्प्रभाब नहीं होता. कर्मा अयरुवेदा उपचार के इंद्र में आपको सफल इलाज के साथ साल बहतर आहार की जानकारी भी दी जाती है, जो आपके स्वास्ते के लिए लाबदायक होती है. कर्मा अयरुवेदा में आप जालसस और किद्नी ट्रांस्प्लांट चैसे समस्याओं से दूर रहते हैं और पूरी तरह प्राकर्टे के लाज प्राप्त करते हैं. आज के लिए बस इतना ही, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेर करना वलकुल भी न भूलें. साथ ही आप अपने विचार और सुझाव हमें कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं. अगर आप किद्नी की किसी भी समस्या से परिशान हैं, तो आप हमे वाटसब के माध्यम से संपर कर सकते हैं. हमारा नंबर स्क्वीन पर मौझूद है. आज के लिए बस इतना ही, हम आप से फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में किसी और ने टॉपिक के साथ. तब तक के लिए अपना खयाल रखें, हेल्दी रहें, नमस्कार.